हेलो फ्रेंड्स, तो अपने lecture 9 में आज हम डिस्कस करेंगे टॉपिक Colloidal State। तो Colloidal State डिस्कस करने से पहले इट, हम बात करेंगे थॉमस ग्राहम की कि थॉमस ग्राहम ने 1861 में ऑब्जर्व किया था कि जिस तरह से हमारे पास कुछ सॉल्यूट्स हैं लाइक स्टार्च, ग्लू, जेलेटिन, तो उसने ये देखा कि ये जो सॉल्यूट्स हैं ये पार्चमेंट मेम्ब्रेन से पास नहीं हो सकते हैं। तो उसने ये देखा कि जो सोडियम क्लोराइड है, यूरिया है या शुगर है, जबकि ये सॉल्यूट्स पार्चमेंट मेम्ब्रेन से इजीली पास हो सकते हैं। तो इस बेसिस पे उसने, ग्राहम ने जो स्टार्च, ग्लू या जेलेटिन है उन सॉल्यूट्स को नाम दिया कोलाइड्स, क्योंकि ग्रीक में कोला का मतलब होता है ग्लू, जबकि उसने सोडियम क्लोराइड, यूरिया या शुगर इन सॉल्यूट्स को नाम दिया क्रिस्टलाइट्स। तो इस तरह से ग्राहम ने क्लासीफाई किया था सॉल्यूट्स को एज कोलाइड्स या क्रिस्टलाइट्स। पर ये जो क्लासिफिकेशन है कोलाइड या क्रिस्टलाइट की कि वो पार्चमेंट बैग से या मेम्ब्रेन से पास हो सकता है या नहीं हो सकता है, तो इस तरह की जो क्लासिफिकेशन थी ग्राहम की, आगे चल के ये रॉन्ग प्रूफ हुई, क्योंकि जब बाद में कुछ और सॉल्यूट्स की स्टेट्स के बारे में डिस्कस किया, लाइक जैसे अगर हम बात करें सोडियम क्लोराइड की, तो सोडियम क्लोराइड को जब हम वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो सोडियम क्लोराइड एक क्रिस्टलाइट की तरह बिहेव करता है, जबकि सेम NaCl को जब हम बेंजीन में ऐड करें तो यही NaCl एक कोलाइड की तरह बिहेव करता है कि एक NaCl वाटर में क्रिस्टलाइट और बेंजीन में कोलाइड की तरह बिहेव कर रहा है। तो यानी जो NaCl है वो क्रिस्टलाइट और कोलाइड दोनों की तरह एक्ट कर सकता है। इसी तरह से अगर हम बात करें सोप की, तो सोप जो है वो कोलाइड की टिपिकल एग्जाम्पल है कि जब हम सोप सॉल्यूशन वाटर में बनाते हैं, सोप इन वाटर, तो ये कोलाइड, कोलाइडल सॉल्यूशन बनाता है। और अगर हम इसी सोप को जब अल्कोहल में लेते हैं तो ये ही सोप एक क्रिस्टलाइट को फॉर्म करता है, एक क्रिस्टलाइट की तरह बिहेव करता है। तो यानी सोप भी क्रिस्टलाइट और कोलाइड दोनों की तरह बिहेव कर सकता है। तो इसी तरह से जनरलाइज किया गया, फर्दर स्टडीज की गई और स्टडीज के बेसिस पे ये देखा गया कि कोई भी अगर हम सबस्टांस लेते हैं तो वो सबस्टांस एक कोलाइड और क्रिस्टलाइट दोनों की तरह बिहेव कर सकता है।
ये डिपेंड करता है उस सबस्टांस के पार्टिकल साइज पे कि उस सबस्टांस का पार्टिकल साइज कितना है। तो उसी साइज के बेसिस पे कोई भी अगर हम सबस्टांस लें तो वो कोलाइड और क्रिस्टलाइड दोनों की तरह बिहेव कर सकता है। तो जिसमें कि ये देखा गया कि अगर पार्टिकल का साइज वन नैनोमीटर से थाउजेंड नैनोमीटर के बीच में लाई करता है, या अगर हम मीटर्स में बात करें तो ten raise power minus nine metre से ten raise power minus six metre की रेंज में अगर हमें पार्टिकल का साइज मिलता है तो ऐसे केस में वो सबस्टांस बिहेव करेगा एक क्रिस्टलाइट की तरह। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कोलाइड है, कोलाइड एक कोई पर्टिकुलर सबस्टांस नहीं है। हम किसी सबस्टांस को पर्टिकुलरली ये नहीं कह सकते कि ये सबस्टांस एक कोलाइड होगा या ये सबस्टांस एक क्रिस्टलाइड होगा। ये डिपेंड करेगा उस सबस्टांस के पार्टिकल साइज पे कि अगर उस सबस्टांस का particle size one nanometre to one thousand nanometre के बीच में ही लाई करता है तो ही हम उस सबस्टांस को कह सकते हैं कोलाइड। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो कोलाइड है वो कोई एक सबस्टांस नहीं है, जबकि कोलाइड क्या है, सबस्टांस की स्टेट है जो कि डिपेंड करती है मॉलिक्यूलर साइज पे। तो इसीलिए हम ये कहते हैं कि colloid is not a substance but it is a state of a substance which depends upon the molecular size. तो ये, अ, फर्स्ट क्वेश्चन भी है एनसीईआरटी से कि को-, हमें कमेंट करके ये बताना है उसमें कि कोलाइड जो है वो एक सबस्टांस नहीं है, कोलाइड एक सबस्टांस की स्टेट है। तो हम इस तरह से उसको जस्टिफाई कर सकते हैं, स्टेटमेंट बता सकते हैं। Then next हम बात करेंगे अब पार्टिकल साइज के बेसिस पे ही हम मिक्सचर्स कह सकते हैं कि मिक्सचर्स को क्लासिफाई कर सकते हैं थ्री टाइप्स में। तो हमारे पास ये तीन तरह के यहाँ पे मिक्सचर जिनकी हम यहाँ पे कंपैरेटिव स्टडी ले लेंगे। इस स्टडी के बेसिस पे आप इसका डिफरेंस, अगर क्वेश्चन आपको पेपर में आता है डिफरेंस के लिए, कंपैरिजन के लिए, तो आप इस टेबल के थ्रू भी इजीली यहाँ से इसको अंडरस्टैंड कर सकते हैं। तो हम इस टेबल के बेसिस पे देखेंगे इन मिक्सचर्स की classification as suspension, colloidal solution and true solution. तो सबसे पहले अगर हम बात करें नेचर की, तो सस्पेंशन जो है ये एक हेट्रोजीनस मिक्सचर होता है।
जिसमें कि पार्टिकल का साइज हमें काफ़ी लार्ज मिलता है, it is greater than 1000 nanometer. जबकि अगर हम कोलाइडल सॉल्यूशन की बात करें, कोलाइडल सॉल्यूशन सिर्फ दिखते होमोजीनस हैं, बट एक्चुअली ये एक हेट्रोजीनस मिक्सचर ही है, जिसमें पार्टिकल साइज आपको बताया अभी 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर के बीच में हमें मिलता है। जबकि ट्रू सॉल्यूशंस जो हैं ये होमोजीनस मिक्सचर ही हैं, जिसमें कि पार्टिकल साइज काफ़ी स्मॉल होता है, लेस देन 1 नैनोमीटर। कि अगर पार्टिकल का साइज 1 नैनोमीटर से कम है तो वो फॉर्म करेगा ट्रू सॉल्यूशन को। अगर पार्टिकल का साइज 1000 नैनोमीटर से ज़्यादा है तो हमें मिक्सचर मिलेगा सस्पेंशन, और अगर मिक्सचर में पार्टिकल का साइज 1 नैनोमीटर टू 1000 नैनोमीटर के बीच में है तो उस मिक्सचर को हम बोलेंगे कोलाइडल सॉल्यूशन। Then अगर हम बात करें अब पार्टिकल सेपरेशन की, तो सस्पेंशन में अभी आपको बताया कि पार्टिकल का साइज लार्ज होता है, तो लार्ज होने की वजह से हम पार्टिकल्स को सेपरेट कर सकते हैं ऑर्डिनरी फिल्ट्रेशन से भी और अल्ट्रा फिल्ट्रेशन से भी। जबकि जो कोलाइडल सॉल्यूशन है इसमें पार्टिकल का साइज थोड़ा स्मॉल ही है पर ट्रू सॉल्यूशन से लार्ज है, तो जिसकी वजह से ऑर्डिनरी फिल्ट्रेशन से जब हम ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर का यूज़ करते हैं तो कोलाइडल सॉल्यूशन के पार्टिकल उस ऑर्डिनरी फिल्टर पेपर के पोर से पास हो जाते हैं, तो जिसकी वजह से हम ऑर्डिनरी फिल्ट्रेशन से कोलाइडल पार्टिकल्स की सेपरेशन नहीं कर पाते हैं, जबकि अल्ट्रा फिल्ट्रेशन करके हम सेपरेशन कर सकते हैं कोलाइडल पार्टिकल्स की। और वहीं अगर हम बात करें ट्रू सॉल्यूशन की, तो पार्टिकल साइज काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होता है, तो वो इजीली फिल्टर पेपर में से पास हो, अ, हो जाता है, चाहे वो ऑर्डिनरी फिल्टर, अ, फिल्टर पेपर हो या अल्ट्रा फिल्टर पेपर हो। तो इसीलिए ऑर्डिनरी या अल्ट्रा फिल्ट्रेशन से हम ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स की सेपरेशन नहीं कर सकते हैं। Next one is setting of particles. तो सस्पेंशन में पार्टिकल साइज लार्ज होता है, तो जिसकी वजह से ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करती है उन पार्टिकल्स पे, तो जब ग्रेविटेशनल फोर्स एक्ट करेगी तो वो पार्टिकल हैवी होने की वजह से नीचे सेटल डाउन हो जाएँगे। जबकि कोलाइडल सॉल्यूशन के जो पार्टिकल्स हैं वो थोड़े पार्टिकल साइज उनका स्मॉलर है एज कंपैरिजन टू सस्पेंशन, तो पार्टिकल्स जो हैं ग्रेविटी की वजह से स-, अ, सेटल डाउन नहीं होंगे, बट हाँ अगर हम सेंट्रीफ्यूजेशन मेथड अप्लाई करें तो पार्टिकल्स जो हैं उनकी हम सेटलिंग करवा सकते हैं, जबकि ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स जो हैं वो सेटल डाउन नहीं होते हैं।
Then visibility की बात करें तो सस्पेंशन में पार्टिकल साइज लार्ज है तो हम उनको अपनी नेक्ड आई से भी देख सकते हैं और माइक्रोस्कोप की हेल्प से भी देख सकते हैं। जबकि कोलाइडल सॉल्यूशन के जो पार्टिकल्स हैं उनको हम अल्ट्रा माइक्रोस्कोप की हेल्प से देख सकते हैं, जिसमें कि हम ऑब्जर्व कर सकते हैं स्कैटरिंग ऑफ लाइट कि कोलाइडल पार्टिकल किस तरह से लाइट को स्कैटर करते हैं। और फर्दर ट्रू सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स जो हैं वो इनविजिबल होंगे to the naked eye as well as through the ultra microscope. Then appearance की अगर हम बात करें तो सस्पेंशन जो है that is opaque, colloidal solution generally transparent ही हमें मिलता है और ट्रू सॉल्यूशन जो है वो ट्रांसपेरेंट ही होता है। Then Tyndall effect की अगर हम बात करें तो सस्पेंशन और कोलाइडल सॉल्यूशन दोनों में पार्टिकल साइज लार्ज है तो दोनों ही लाइट को स्कैटर कर पाते हैं। ये बाद में हम डिटेल में आगे स्टडी भी करेंगे टिंडल इफेक्ट। तो दोनों सस्पेंशन एंड कोलाइडल सॉल्यूशन दोनों ही टिंडल इफेक्ट को शो करते हैं, जबकि ट्रू सॉल्यूशन की अगर हम बात करें तो ये टिंडल इफेक्ट को शो नहीं करता है क्योंकि इसमें पार्टिकल साइज काफ़ी ज़्यादा स्मॉल होता है, तो ये लाइट को स्कैटर नहीं कर पाते हैं। Then diffusion of particles की अगर हम बात करें तो सस्पेंशन के जो पार्टिकल्स होते हैं तो इनमें हमें डिफ्यूज़न नहीं मिलता है, जबकि कोलाइडल सॉल्यूशंस जो हैं इनमें पार्टिकल्स जो हैं वो धीरे-धीरे डिफ्यूज़ होते हैं, जबकि ट्रू सॉल्यूशन के पार्टिकल्स जो हैं वो इजीली डिफ्यूज़ हो जाते हैं, जल्दी से डिफ्यूज़ होंगे। Then बात करें अगर हम ब्राउनियन मूवमेंट की, तो ब्राउनियन मूवमेंट जो है सस्पेंशन पार्टिकल्स शो कर सकते हैं और जो कोलाइडल सॉल्यूशन है वो शो करते ही हैं ब्राउनियन मूवमेंट को, और ट्रू सॉल्यूशन में ब्राउनियन मूवमेंट हमें काफ़ी कम मिलती है। तो ये जो हमने कुछ प्रोसेस अभी कहे, ultra filtration, Tyndall effect, Brownian movement, ये डिटेल में अभी हम आगे कोलाइड्स की कैरेक्टरिस्टिक्स में फर्दर डिस्कस करेंगे। तो डिटेल में आगे अभी हमने इनके बारे में स्टडी करना है। तो इन तीनों में से जो इस चैप्टर में आपने मिक्सचर्स के बारे में पढ़ना है वो है कोलाइडल सॉल्यूशंस। तो जिसमें कि सबसे पहले हम बात करेंगे अब इसमें कि फेजेस की, phases of colloids and their classification. तो कोलाइड्स के जो फेजेस हैं, दो फेजेस हमें मिलते हैं जिनको हम क्लासीफाई करते हैं as disperse phase and dispersion medium. Disperse phase वो कंपोनेंट है कोलाइडल सॉल्यूशन का जो कि स्मॉल क्वांटिटीज में प्रेजेंट होता है, like that of solute in solution. जैसे सोल्यूशन में सल्यूट को हम कंसीडर करते हैं कि वो कंपोनेंट जो स्मॉल क्वांटिटीज में प्रेजेंट होता है, उसी तरह से डिस्पर्स फेज भी हमें कोलाइडल सॉल्यूशन में वो कंपोनेंट मिलता है जो कि स्मॉल प्रोपोर्शंस में प्रेजेंट होता है। जैसे कि अगर हम सिल्वर का कोलाइडल सॉल्यूशन बनाना है वाटर में, तो इसमें जो सिल्वर होगा, silver is the dispersed phase, और डिस्पर्शन मीडियम आ गया वो जनरली हम उस कंपोनेंट को कहते हैं जो लार्ज एक्सेस में हो, ज़्यादा क्वांटिटी में हो, जैसे कि सोल्यूशन में सॉल्वेंट होता है। तो इसी तरह से जैसे हमने कहा सिल्वर इन वाटर का अगर हमें कोलाइडल सॉल्यूशन बनाना है तो इसमें जो सिल्वर होगा वो डिस्पर्स्ड फेज होगा और जो वाटर है वो डिस्पर्शन मीडियम होगा, यानी जो कोलाइडल पार्टिकल्स हैं वो डिस्पर्स होते हैं डिस्पर्शन मीडियम में। तो ये थे दो कंपोनेंट्स कोलाइडल सॉल्यूशन के, dispersed phase and dispersion medium. Thank you.